Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? गणेश चतुर्थी आने वाली है, तो हमने सोचा आज क्यों ना stuffed मोदक बनाए जाएं, वो भी बिल्कुल मावा मोदक हैं ये। तो जिसके लिए मैंने एक कटोरी यहाँ पे दूध ली है, ये ली है मैंने चीनी और ये देसी घी लिया है और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। और यहाँ देखिए दो कटोरी ली है मैंने ड्राई मिल्क पाउडर, वो भी इलायची फ्लेवर। तो यहाँ देखिए जो ड्राई फ्रूट्स थे वो उनका मैंने अच्छे से मिक्सचर बना लिया, यानी कि पीस लिया है उनको। और यहाँ पे लिया है मैंने थोड़ा सा ये गुड़। तो चलिए अभी हम मोदक की स्टफिंग तैयार करते हैं। तो अभी मैंने पैन के अंदर डाल दिया है घी, ये देसी घी है, आप कोई भी घी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम इसके अंदर डाल देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स का मिक्सचर बनाया है, यानी कि जो हमने इसको पीस लिया है उसको थोड़ा सा हम करेंगे रोस्ट। आप चाहें तो इसके अंदर घी थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा ड्राई ड्राई रखने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हम इसको अच्छे से भूनेंगे। इसको ज़्यादा भी नहीं भूनना है, कहीं ये जल ही जाए। बस धीमी आंच पे इसको हम थोड़ा थोड़ा भूनते रहेंगे। और फिर अब हम डालेंगे इसके अंदर ये गुड़। गुड़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने अभी इसके अंदर डाल लिया है गुड़। तो अभी हम इसको भी अच्छे से तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि गुड़ हमारा मेल्ट ना हो जाए। और यहाँ देखिए जो हमारे मोदक के लिए स्टफिंग है ये रेडी हो चुकी है ऑलमोस्ट। तो बहुत ही इजी है, आप चाहे तो इसके अंदर कोकोनट ये सब चीज़ें भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम बनाएंगे मोदक। मोदक बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, जिसके अंदर मैं डालूँगी अभी देसी घी। तो देसी घी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। एंड अभी हम डालेंगे इसके अंदर दूध। एक कटोरी मैं दूध ले रही हूँ। जिस साइज़ की कटोरी में मैंने दूध लिया है उसी साइज़ की दो कटोरी मैंने ड्राई मिल्क पाउडर की ली है। तो देखिए घी भी मेल्ट हो गया है। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे ये एक कटोरी दूध। मैंने इसी कटोरी के हिसाब से ड्राई मिल्क पाउडर लिया है। आप कोई भी फ्लेवर का मिल्क पाउडर ले सकते हैं, या फिर आप बिल्कुल सिंपल लेना चाहते हैं ड्राई मिल्क पाउडर तो आप वो भी ले सकते हैं। तो देखिए अभी हम घी को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं दूध के अंदर। और अभी हम डाल देंगे इसके अंदर जो मैंने ड्राई मिल्क पाउडर लिया है इलायची फ्लेवर, इसको। तो इसको क्या है, इसको साथ के साथ चलाना होता है। अगर हम इसको साथ के साथ नहीं चलाएंगे तो इसके अंदर लम्स पड़ना शुरू हो जाते हैं। बस आप इसको फटाफट से चलाते रहना है। देखिए हल्के फुल्के लम्स इसमें दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसको बस चलाते रहें चलाते रहें, लम्स जो है वो अच्छे से इसके अंदर घुल जाएंगे। तो यहाँ देखिए कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी तैयार हो चुकी है। तो अभी हम इसको थोड़ा और चलाएंगे और थोड़ा गैस के ऊपर पकाएंगे।
ताकि और थिक हो जाए। तो मैं इसके अंदर थोड़ी सी डाल रही हूँ चीनी, आप इसकी जगह पे शुगर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो ये दूध के अंदर ऑलरेडी शुगर होता ही है, बट अगर आपको ज़्यादा शुगर नहीं डालनी तो आप मत डालें। तो यहाँ देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो और थिक होती जा रही है। तो इसको अभी हम और गाढ़ा होने देंगे ताकि ये एक डो की फॉर्म में आ जाए जिसके हम मोदक बना पाएँ। तो देख ही सकते हैं यहाँ पे। और मेरे पास जो है वो मोल्ड नहीं है तो मैं बिना मोल्ड के ही मोदक बनाने वाली हूँ। आप चाहें तो मोल्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, जो सांचा होता है मतलब उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बैटर है वो कुछ इस तरह का बन गया है। तो बस अभी ये रेडी होने ही वाला है ऑलमोस्ट, बस थोड़ा सा हम और अगर जो ये बैटर है आपकी कढ़ाई में चिपक रहा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा घी डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक प्लेट के अंदर निकाल लिया है इसको। और अब हम जैसे थोड़ा हल्का सा ये ठंडा हुआ तो मैंने इसको थोड़ा सा ऐसे मसल लिया, क्योंकि हमें इसके मोदक बनाने हैं। तो मोदक बनाने के लिए आपको इसको थोड़ा सा अच्छे से मसलना पड़ता है। तो देखिए मैंने अभी हाथों पे थोड़ा सा घी लगा लिया है और अभी हम बनाने वाले हैं मोदक। तो देखिए ऐसे करके आप हाथों के साथ इसको राउंड राउंड करें और इसके अंदर स्टफिंग भर दें। स्टफिंग के अंदर आप कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ ड्राई फ्रूट्स की ही स्टफिंग की है। और जो ये मोदक हैं ये बिल्कुल ही मावा मोदक हैं और इंस्टेंट बनने वाले मोदक हैं, तो इसके लिए आपको स्टीम वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसको जब चाहें जैसे चाहें खा सकते हैं। और जो मलाई पेड़ा होता है वो भी ऐसे ही बनता है, तो आप इसको ऐसे वो भी बना सकते हैं। तो देखिए अभी हम इसके अंदर डिज़ाइन बनाएंगे। मैंने फ़ोक ले लिया है तो मैं इसकी हेल्प से ही इसके अंदर डिज़ाइन बना दूंगी। तो देखिए मोदक जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए बिना मोल्ड के ही मोदक बन गया है, वो भी स्टफिंग मोदक हमने बनाया है। तो जी हाँ, आप भी ऐसे ही अपने घर पे मोदक बना सकते हैं। गणेश चतुर्थी आ रही है तो आप अपने घर पे ऐसे मोदक बनाकर गणेश भगवान जी को भोग लगा सकते हैं। आप अगर बिना स्टफिंग वाला बनाना चाहते हैं तो आप बिना स्टफिंग का भी ऐसे ही मोदक, बिल्कुल मावा मोदक बनाकर गणेश भगवान जी को चढ़ा सकते हैं, क्योंकि उनको मोदक जो है वो बेहद पसंद है। बाकी सभी के अपने अपने तरीके होते हैं मोदक बनाने के, तो आप अपने तरीके से भी बनाएं, लेकिन ये बहुत ही इजी है। तो मैंने सोचा गणेश चतुर्थी आ रही है तो इसको फटाफट से आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। सो देखिए अभी हमारे मोदक बन के रेडी हैं। सो कैसी लगी आपको ये मेरी आज की रेसिपी? देखिए बस अभी हम इसको थोड़ा सा और ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं। तो देखिए अभी मैं थोड़ा सा मोदक आपको तोड़ के दिखाती हूँ अंदर से, स्टफिंग वाला मोदक, बिल्कुल ड्राई फ्रूट्स की। सो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।